बहुत तगड़ी वाली ठंड हो रही है और आपको बेस्ट थर्मो स्टील बोतल लेनी है। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है कौन से ब्रांड की बोतल कंसीडर करनी चाहिए और उसका कौन सा मॉडल कंसीडर करना चाहिए। 25 से ज्यादा बोतल्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद 600 से लेके 1500 के बजट में बेस्ट थर्मो स्टील बोतल बताऊंगा इस वीडियो में, जिसको डायरेक्टली कंसीडर कर सकते हो विदाउट एनी कंफ्यूजन। फिर भी कोई डाउट हो प्लीज कॉमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा। अब एक चीज ध्यान से सुनो, अगर आपका बजट 600 के आसपास है तो AMAZON सोलिमो की जो बोतल आती है ना एक थाउजेंड एम एल की, three zero four stainless steel use करा गया है, वैक्यूम आइसोलेटेड ऑल्दो है, ये भी क्लेम करती है कि पानी को 24 घंटे तक गर्म या ठंडा रख सकती है, बट ये झूठ है। पानी को आराम से 5 से 6 घंटे तक आराम से यूज कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बिल्ड क्वालिटी एग्जैक्टली आपको सेम देखने को मिलेगी जैसे सेलियो या मिल्टन की देखने को मिलती है, बट बजट कम है और आपकी नीड कम है, बहुत ज्यादा देर तक गर्म नहीं रखना, तो मुझे लगता है आपको डेफिनेटली कंसीडर करना चाहिए। मेरे घर में भी इस टाइप की 3 से 4 बोतल है जो कि 500 से 600 रुपए में आराम से मिल जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में। इस बजट में वैल्यू फॉर मनी है और इसमें फ्लिप लिड फ्लैस्क वाला ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है जिसमें ढक्कन लगा होता है और डायरेक्टली बोतल शेप में भी आती है। कोई भी लिटरली कंसीडर कर लो, बस डिजाइन का डिफरेंस है, अदरवाइज कोई डिफरेंस नहीं है। अब नेक्स्ट कैटेगरी जो आती है वो आती है नौ सौ रुपए से एक हजार के बीच में जो बोतल्स आपको मिलती है। उसमें दो पॉपुलर चॉइसेस हैं, पहला है सेलियो ब्रांड की और दूसरा है मिल्टन ब्रांड की। मैंने कंसीडर करी है सेलियो की इन स्टाइल, ये एक हजार एम एल की बोतल है, three zero four stainless steel use करा गया है, सबसे बेस्ट क्वालिटी होता है स्टील में, वैक्यूम आइसोलेटेड और रस्ट प्रूफ है, लीक प्रूफ भी है। कंपनी क्लेम करती है कि 24 आवर तक ठंडा गर्म रखा जा सकता है और ये बिल्कुल सही है। 18 से 19 घंटे तक बहुत आराम से चल जाएगा। मोस्ट ऑफ द केसेस में मैंने पानी भर के छोड़ दिया और नेक्स्ट डे यूज करा है और आराम से मुझे ठीक ठाक गर्म मिला है, तो काफी हद तक सस्टेन कर सकता है। डेफिनेटली आप कंसीडर करो। 4.1 स्टार रेटिंग है, 4800 से ज्यादा रेटिंग्स है, 880 के बजट में करंटली अवेलेबल है। इस मॉडल की अच्छी बात है कि इसमें कप स्पेसिफिक आपको देखने को मिलता है 880 के बजट में, जो कि बहुत अच्छी चीज है। बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डेफिनेटली आप कंसीडर करना। इसी रेंज में मिल्टन का भी मॉडल आपको मिल जाता है एक हजार एम एल वाला और सेलियो का भी flip style stainless steel model मिल जाता है। तीनों में से कोई भी एक कंसीडर कर लो, बेस्ट है। इसी रेंज में सिंपल डिजाइन के साथ अगर आपको बोतल चाहिए थी, कोई भी कप होल्डर एंड ऑल नहीं चाहिए आपको, बट बिल्ड क्वालिटी आपको और ज्यादा तगड़ी चाहिए, then Milton Duo DLX one thousand को मैं आपको डेफिनेटली कंसीडर करूंगा। इसको आप डेफिनेटली परचेज करो। एक हजार एम एल की वाटर बोतल है, three zero four stainless steel है। मैं समझ रहा हूँ सब में स्पेसिफिकेशन सेम है, बट बताना जरूरी है। वैक्यूम आइसोलेटेड है, रस्ट प्रूफ और लीक प्रूफ आपको देखने को मिल जाता है। कंपनी क्लेम करती है 24 आवर का बैकअप ये दे देता है, ठंडा गर्म रखता है, बट मुझे फील हुआ है कि इससे ज्यादा देर भी ये रख सकता है आपके पानी को गर्म। इसको मैं पर्सनली यूज करता हूँ अपने ऑफिस के लिए। 4.4 स्टार रेटिंग है, एक लाख दस हजार से ज्यादा रेटिंग्स है। एक हजार के बजट में ना वैल्यू फॉर मनी है, आप इसको डायरेक्टली कंसीडर कर लो, कोई सेकंड डाउट नहीं होना चाहिए। अगर आपको सिंपल बोतल चाहिए, ज्यादा लंबे टाइम तक पानी गर्म कर सके, देन डू कंसीडर इट. इसी में सेलो का स्विफ्ट मॉडल भी आता है, वो भी सिंपल फिनिश के साथ है, नौ सौ उनचास में, उसको भी कंसीडर कर सकते हो। बाय द वे सभी के 500 ml वाले मॉडल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, बट मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूंगा अनटिल अनलेस आपको छोटी बोतल नहीं चाहिए, आप हमेशा ही एक हजार एमएल वाली बोतल ही कंसीडर करें। आप स्पोर्टी पर्सन हो और डिफरेंट फील या लुक के साथ आपको बोतल चाहिए, देन इंस्टा कोपा की थर्मोस बोतल आप कंसीडर कर लो। एक हजार एमएल की वाटर बोतल है, eighteen by eight stainless steel quality है जो कि डिसेंट होती है, वैक्यूम आइसोलेटेड है, डबल वॉल्ड और बीपीए फ्री है। इस पर भी कंपनी क्लेम करती है कि ठंडे पानी को तो चौबीस घंटे तक सस्टेन कर सकता है, गर्म पानी को बारह घंटे तक, और ये सही है। फोर पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग इक्यावन सौ से ज्यादा रेटिंग्स है, बारह सौ के बजट में डेफिनेटली आप कंसीडर करो। इसी रेंज में सोलारा का इंसुलेटेड वाटर बोतल भी मिल जाती है, पंद्रह सौ के बजट में उसको भी कंसीडर कर सकते हो। अब ये बोतल उनको लेनी चाहिए जिनको डिफरेंट लुक के साथ बोतल चाहिए, क्योंकि ये bottles black blue coloured printing में आती है तो उनको कंसीडर कर सकते हो। बट पानी बहुत ज्यादा देर तक गर्म नहीं रखेंगी, बट पांच से छह सात घंटे आपकी नीड है तो आपको कोई भी शिकायत नहीं देखने को मिलेगी। अभी भी कंफ्यूजन है प्लीज कॉमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा।